श्ट्रस एक्जाम्बल नंबर 6 हम देखते आज F is equal given 3i करेट प्लस 4j माइनस 5 के करेट D displacement 5i करेट प्लस 4j प्लस 3k Find the angle between the F and the D and projection of F on D तो now here is a wish difference तो इसका solution हम लाते बच्छों मेरे आवाज में थोड़ा disturbance आता होगा क्योंकि बाहर जोंबारिश स्टार्ट हो रही है और आगे के वीडियो में भी बच्छों यह फूल बारिश हो रही है और हम वीडियो बना रहे तो यहां मेरी आवाज के अंदर कुछ आपको हलकी सी आवाज भी आएगी बारिश की मैं कोशिश करूँगा कि इसके अंदर से कुछ जाय साय फिल्टर कर सके पर कई बार बच्छो ये फिल्टर नहीं हुपाता थो अंदर बारिश की भी आवज आती है तो बच्छो मैं इसके लिए आपको स्वारी चाहता हूं पर यहां मैं आगे जाओंगा तो we want to find out the angle theta so we discussing the verb in previous lecture w is equal to fd and now here the w is equal to we remove a dot sign so fd cos theta now we comparing this both equation so here this equation we can write down in this way fd cos theta is equal to fd श्टो साब बारिश की घर्ज ना सुन सकते होंगे लाइपनिंग भी हो रही है साथ में सायद इलेक्टिसिटी ओफ हो जाए तो आप बच्छों थोड़ा क्या सकते हैं पर अभी बच्छों नहीं है तो अब यह जो है मारा वेक्टर बता रहा है और यह क्या है तो fd we want to find out the value of cost एक एक महा भारत के यूद्खी बताईब इस चैप्टर का फर्स लेक्टर के अंदर और मैंने आपको बताईब करता है तो क्या करें तो को सिखाया था का मा बारत के अंदर जो यूद्ध हुआ उसके पहले कुछ शर्ते रखे दी तो ये महारती है तो महारती और महारती का फ्लस इंटू होगा तो थ्री फाइजा फिप्टें आई इंटू आई वन हो जाएगा प्लस फोर्फोर्जा शुक्ते जे इंटू जे वन माइन प्लस माइन पया प्लस था फिक तेट नव अप्वन फन एकना अन्डडूलम इंटू नाव अपन एक एक ग्डूद का फाइज़ा घूल मेग्डिन के अं गयाक तो अंडरूट अब अब फका मेग्डूलमेटभाई लियु 3 का स्क्वार, जब अच्वा मेड़िए फाइं कर ते आई, J और की कोने हिले थे, प्स second one is 3, 4, square plus minus 5 square and मेड़िए of the D, so value of the D is given of 5 square plus 4 square plus 3 square. स्क्राइब कर जाएं के तो 16 divided by 9 plus 16 plus 25 अब जानते हैं किसी भी value का जो minus का square होता है, तो अल्वेज वो positive हो जाता है, and now here the 25 plus 16 plus 9, so cos theta is equal to 16 upon, तो इसका answer हम लाए, तो 9 into 60 बना 25 or 25, 50, so answer is 50 and another also it is a 50, root 50 and the root 50, तो its answer is 16 upon 15, simplify करें, तो cos theta is equal to 0.32 something कुछ आएगा, ठीक है, अब यहाँ इसकी value मुझे आगे ले जानी है, तो कैसे करूँ, तो यहाँ इसको हम देखेंगे, तो इसको sign में convert कर देता हो, तो sign कर दो तो मैंसा लेक सकते है, sign 90 minus theta, तो यहाँ आप इसके पीछे कुछ नहींदा, आप ऐसा भी कह सकते है, तो इसका angle कितना होगा, तो आप sign देखेंगे, तो इसका angle कुछ 18 आएगा, 18 degree, अब दोनों दरब से हम यह sign को निकाल दे, तो sign चला जाएगा, तो हम लिख सकते हैं, 90 minus theta is equal to 18 degree, तो यहाँ, therefore theta is equal to 90 minus 18, तो I think हमारा उच्वाएगा, 82 degree, तो यहाँ angle between, देख, उच्वाइगा, तो यहाँ angle हमारा कितना होगा, तो हम यह समझ सकते, तो यहाँ वही चीज मैंने आपको बेटर समझाने की कोशिस किया, तो यहाँ अफ्रेंस हम यह angle find कर चुके, अब यहाँ समझो, कि हमें और पुझा है, अब projection of the f on d, तो projection of f on d कैसे find करें, तो मैं लिखूंगा, तो कैसे find करते हैं, तो second point लेते हैं, अब projection of f on d, तो now here we draw a projection, तो मैं इस projection को इसके पर बना देता हूँ, तो यह बच्चोई थोड़ा weak रहता है, ओके, और now here we projection, in this way, तो आप इसका अर्डारिक फर्मूला लिखो तो भी चलेगा, f cos theta, आगी की वीडियो के अंदर में मता तूंगा, f cos theta अमाला projection क्या होता है, तो we draw the perpendicular line on the distance, f, value of the f, तो we already derived, the value of the f is given, तो students, value of f, हमने डिराए किते थी, किते थी, तो root 15, किसी एक की value, root 15, और cost कितना आया, तो cost की value पच्चोँ, हमने डिराए के थी, theta is equal to, हम लिख चुके थे, और उसके आई थी, cost theta की value यह, 0. मतलब यह, जो भी value थे, आप directly लिख लिख तो 0.32, इसका root करेंगे, और यह answer आप लाएंगे, तो इसका answer, approximately आप लिख सकते, और 2.26 something कुछ आएगा, तो इस प्रोजेक्शन आप f on the d, तो फैस्स यह क्या होगा, तो यह newton होगा, मतलब एक projection of the force on d है, मतलब न्यूटन बे होगा, force ही है, f cost it is the projection, तो यह प्रेस, यह example number 6.1 था, फ्रेस आगे के point के लिए, आपको wait करना पड़ेगा, मेरे next video को, तब तब तक friends, thank you very much, have a good day, देखते रहे हैं मेरे वीडियो को, और enjoy के लिए, thank you very much,